हेलो एवरीवन, क्या आपने कभी ऐसा देखे कि एक स्टूडेंट कम एफर्ट लगा करके ज़्यादा मार्क्स ले आता है और एक स्टूडेंट ज़्यादा एफर्ट लगा करके भी कम मार्क्स लेकर के आता है? ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है उनके बुक सिलेक्शन पे डिपेंड करता है कि वो किस टाइप के बुक को सेलेक्ट किए हैं। जो स्टूडेंट कम एफर्ट लगा करके ज़्यादा मार्क्स ला रहे हैं वो अच्छे बुक सेलेक्ट किए हैं, और जो स्टूडेंट ज़्यादा एफर्ट लगा करके कम मार्क्स लाए हैं वो अच्छे बुक सेलेक्ट नहीं कर पाए। तो आज हम बात करेंगे बेस्ट book list जो क्लास टेंथ 2023-24 स्टूडेंट के लिए होने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पे टोटल आपको चार टाइप का बुक चाहिए। एक मेन बुक है ना, एक आपका मेन बुक रहने वाला है, एक आपका रेफरेंस बुक रहने वाला है, और एक आपका Question Bank, और फोर्थ ये आपका रहेगा सैंपल पेपर। इस चारों में से ये जो Question Bank और सैंपल पेपर है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दोनों बुक तो स्टूडेंट आराम से सेलेक्ट कर पाते हैं क्योंकि इसमें ज्यादा बुक अवेलेबल है ही नहीं, तो कंफ्यूजन ज्यादा नहीं होता है। बट Question Bank और सैंपल पेपर अगर आप देखो तो बहुत सारे बुक अवेलेबल है मार्केट में, जिनके रीजन से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं और एक गलत बुक सेलेक्ट कर लेते हैं, जिनके रीजन से उनका जो एफर्ट है वो खराब हो जाता है। बात करेंगे एक एक करके सारे के बारे में, बट सबसे पहले जिसमें ज्यादा प्रॉब्लम है पहले उसी के बारे में बात कर लेते हैं, है ना, Question Bank और सैंपल पेपर के बारे में। अब देखो, आपको पहले ही बता दें ये कोई प्रमोशनल बुक यहाँ पे हम नहीं रखे हैं, है ना, कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं हम। होता क्या है ना, बहुत बार स्टूडेंट कि अगर कोई बुक का हम तारीफ करते हैं ना तो स्टूडेंट सोचते हैं कि सर प्रमोट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, कोई बुक तो हम रखेंगे ही ना। अब कोई अच्छा बुक है उसको अच्छा ना बोले तो, तो गलत बात है ना, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये सैंपल पेपर और Question Bank के बारे में ही बात करते हैं। यहाँ पे जो मेरे हिसाब से जो बुक है मार्केट में Question Bank और सैंपल पेपर, वो एडुकार्ट की तरफ से आने वाला है। यहाँ पे अगर Question Bank के बारे में बात करें हम, तो यहाँ पे जो Question Bank होते हैं वो cbse के लेटेस्ट पैटर्न पे सारे क्वेश्चंस होते हैं। सेकेंड, जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उसका जो एक्सप्लेनेशन है बहुत ही अच्छा होता है, जिनसे स्टूडेंट को इजीली समझ में आ जाता है।
थर्ड चीज़ यहाँ पे होता है कि जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड है, केस बेस्ड क्वेश्चंस है, जो cbse ने इंट्रोड्यूस किए एक दो साल पहले, उसका भी एक्सप्लेनेशन यहाँ पे बहुत अच्छे से रहता है। आप सारे सब्जेक्ट का एड्यूकार्ट का क्वेश्चंस बैंक बाय कर सकते हो, मेरे हिसाब से कि अच्छा बुक है। सेकेंड बात करें सैंपल पेपर के बारे में, तो सैंपल पेपर भी एड्यूकार्ट की तरफ से आने वाला है हर एक सब्जेक्ट का। ये बुक अच्छा क्यों है? पहली चीज जो हम देखते हैं बुक में कि cbse के लेटेस्ट पैटर्न पे है या नहीं है ये बुक cbse के लेटेस्ट पैटर्न पे। सेकेंड चीज, इसमें जो क्वेश्चंस हैं क्या ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी हैं या बस जैसे तैसे क्वेश्चंस डाल दिया गया है। तो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस। थर्ड, क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन कैसा है बुक में, क्योंकि स्टूडेंट को तो एक्सप्लेनेशन अगर अच्छा नहीं रहेगा तो समझ में तो नहीं आएगा। एक्सप्लेनेशन भी अच्छा है। ये तीन चीजें तो बात कर ली। इसका दो चीजें हमको बहुत अच्छा लगा है इस बुक का। फर्स्ट, इसमें आपको हर एक बुक का फर्स्ट पेज में माइंड मैप दिया हुआ रहता है, कंसेप्ट हर एक चैप्टर वाइज, वो चीज बहुत अच्छा लगा। और सबसे जो बेस्ट चीज लगा वो है टॉपर कॉर्नर। टॉपर कॉर्नर में बेसिकली क्या होता है कि टॉपर के कैसे आंसर लिखते हैं उसका हैंड रिटन आंसर इसमें रहता है। समझ में आया? तो इस टाइप से ये बुक इसलिए हमको अच्छा लगता है। बोलोगे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक हम डाल देंगे, अगर आप बाय करना चाहो तो बाय कर सकते हो। आप जो दो रिमेनिंग सेगमेंट है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो ये सेगमेंट है एक मेन बुक और एक रेफरेंस बुक। मेन बुक में आपका NCERT ही आता है, इसका कोई रिप्लेसमेंट है ही नहीं। ये मेन बुक आपके सिलेबस से अलाइन करता है, तो इसको तो आपको करना ही है। अब रेफरेंस बुक हम देख लेते हैं। रेफरेंस बुक में अगर हम लोग मैथ्स का बात करें तो यहाँ पे आपको R.D Sharma, R.S Aggarwal और एग्जाम्पलर आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको ये बुक अपने नीड के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में साइंस लेना चाहते हो तो फिर आप R.D Sharma और R.S Aggarwal के लिए जा सकते हो। ये दोनों बुक अच्छा है, बट अगर आप थोड़ा सा स्टैंडर्ड ज्यादा मेंटेन करना चाहते हो तो R.D Sharma में जाओ, उसे थोड़ा सा लो R.S Aggarwal, ठीक है। और एग्जाम्पलर ऐसा बुक है, अगर आप ऐसा स्टूडेंट हो जो चाहते हो कि नहीं हमको कम एफर्ट लगाना है बट हमको मार्क्स ज्यादा चाहिए, फिर आप NCERT एग्जाम्पलर कर लो पूरा और यहां से NCERT कर लो, आपका बहुत अच्छा मार्क्स आ जाएगा कम एफर्ट में, ठीक है। आगे अगर हम लोग देखें साइंस का, तो साइंस में भी हम दो बुक आपको रिकमेंड करते हैं। एक Lakhmir Singh का बुक आता है, इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायो सारा अलग-अलग बुक होता है, ठीक है, बट इसमें एक्सप्लेनेशन जो है बहुत डिटेल्स में रहता है, तो बुक थोड़ा सा थिक होता है, बट आप इसको बाय कर सकते हो, अच्छा बुक है।
और नेक्स्ट एग्जाम्पलर जो है NCERT का आता है, तो ये बुक भी बहुत अच्छा है, कम एफर्ट में आप अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हो NCERT एग्जाम्पलर को यूज करके। SST में अगेन दो बुक यहाँ पे आपको हम बता रहे हैं। एक आता है Golden Social Science, ये भी अच्छा बुक है, और एक Xam Idea, ये दोनों बुक बहुत ही अच्छा है। आप इसमें से कोई भी ले सकते हो, है ना, थोड़ा बहुत जा करके रेटिंग देख लेना, तो इसमें से कोई भी बुक आप ले सकते हो, दोनों अच्छा है। और नेक्स्ट आता है इंग्लिश। इंग्लिश में एक आता है टुगेदर विथ और एक Xam Idea. इसमें अगर आप मेरा रेफरेंस पूछो तो टुगेदर विथ अच्छा बुक है, ऐसे Xam Idea भी आप ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो ये सारे रेफरेंस बुक थे, सारे का लिंक हम ट्राई करेंगे डिस्क्रिप्शन में दे देने का, आप जा करके बाय कर सकते हो। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, बट कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। हम मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।